हालेलूया क्रिस में प्यार विश्वास ही हूँ आईए आज हम आज एक साथ मिलकर त्रियेक इश्वर की स्तुती करते हुए कहे पिता इश्वर की स्तुती हो हालेलूया पुत्र येश्वर की स्तुती हो हालेलूया पवित्र आत्मा इश्वर की स्तुती हो हालेलूया राजाओं का पहला ग्रंद अध्याए आठ वचन संख्या 27 कहता है जब सुलेमान प्रभु इश्वर के लिए मंदर बन बाता है तब वो प्रभु से प्रार्थना करता है और उनसे कहता है क्या ये संभव है कि इश्वर सच मुझ पृत्वी पर मनुश्यों के साथ निवास करे आकाश तथा समस ब्रह्मान में भी तू नहीं समा सकता क्रिस्वे प्यारे विश्वासियों वह इश्वर जो आकाश और समस ब्रह्मान में भी नहीं समा सकता है उस इश्वर ने अपने आपको इतना नम्र किया अपनी ताकतों को इतना सीमित किया कि वो सिर्फ हमारे बीच में नहीं हमारे अंदर निवास करने आया अपने पवित आत्मा इश्वर के रूप में हालेलूया इस संसार में सारी कीमती और बहुमोल्य चीज सारे योग्य, बुद्धिमान और ताकतवर लोगों को प्राप्थ होती है परंतू स्वर्ग, प्रित्वी और समस भ्रह्मान की सबसे अनमोल वस्तू सबसे अनमोल चीज पवित्रात्मा इश्वर प्रभू ने उन लोगों को प्रदान किया जो आयोग्य है जिन में कोई ताकत नहीं है जो कमजोर है, जो तूटे हुए है हालेलूया प्रभू इश्वर ने हम जैसे अयोग्य लोगों पर हम जैसे कमजोर लोगों पर अपने आपको प्रकट किया है पेंतकोस्त के दिल जब शिश्य एक कमरे में एकत्र थे वे भी हमारे समान अयोग्य थे वे भी हमारे समान कमजोर थे वे भी हमारे ही समान तूटे हुए और डरे हुए थे परंतु अच्छानक से आंधी जैसी आवाज आकाश से सुनाई पड़ी और सारा घर जहां वे बैठे हुए थे गुण्ज उठा और पवित्र आत्मा आग के रूप में उन सभी पर उत्रा हालेलूया और पवित्र वच्चन इस चीज की गवा है कि तब से उनका सारा डर उनकी सारी कमजोर्या उनकी सारी अयोग्यता सब कुछ खत्म हो गई और ईश्वर ने उन्हें इतना सामर्थे प्रदान किया कि उन्होंने संसार के आखरी छोड तक प्रभू का सुसामाचार पहुचाया हालेलूया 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 आईए आज हम प्रभू से प्रार्थना करें पवित्र आत्मा के एक नए अभिशेक के लिए अपनी सारी कमजोर्यों अपनी आयोग्यता अपने सारे डर को प्रभू ईश्वर के हाथों में समर्पित करें प्रभू ईश्वर पेंतकोस्त के समाल इस वक्त आग के रूप में हमारा अभिशेक की ज़े प्रभू पवित्रात्मा के द्वारा हम अपने हृदय को आपको समर्पित करते हैं आईए आज हम मिलकर पवित्रात्मा की स्तुति आराधना करते हुए उन्हें हमारे बीच में आमंत्रित करें फिर से वो आग बरसा जेस फिर से तुफान आते दे अपने रिदय को समर्पित की महिवास से अपनी आत्मा को समर्पित की फिर से तुअभी शेक करें फिर से वो आग बरसा जारे फिर से तुफान आरे अगनी के रूप में हमें अपना पवित्रा आत्मा बीचे की तुछे महिमा से तुछे महिमा और सामर्थी से पिर से अपने हाथों को खोलते हुए हम पवित्रात्मा इश्वर को हमारे बीच में आमन प्रित्रा आत्मा अगनी नी रूप में हमारे बीच में उतराईए प्रभू हम आपका स्वागत वरते बत्रात्मा इश्वर को हम उनका स्वागत वरते बते। हम उनका स्वागत वरत ॥े वरतु में-कwe क्रिस्ट में प्यारे विश्वासियों, जब एक स्त्री के अंदर एक बच्चा पल रहा होता है, तुब अपना सारा कारे उस बच्चे को ध्यान में रखते हुए करती है। प्रभु इश्वर ने हमारे शरीर को भी तो पवित्रात्मा का मंदिर कहा है, उन्होंने हमारे शरीर में निवास किया है, तो क्या हमारा आच्रण, हमारा रहन सहन ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमारे अंदर बस रहे पवित्रात्मा को कोई तकलीफ ना हो, आईए आज हम हमारे को समर्पित करें आई ये इस शरीर रूपी मंदिर को आज हम साफ करें ताकि पवित्रात्मा फीर से हमारे अंदर निवास कर सकें हम कमजोर थे पर पवित्रात्मा के आने के बाद हम ताकतवर बन गये हैं हम बंधनों में जकड़े हुए थे पर अंतु प्रभु के आत्मा ने हमें स्वतंत्र किया है हम अयोग्य थे पर पवित्रात्मा ने हमें योग्य बनाया है हम दास थे पर पवित्रात्मा के द्वारा हम इश्वर की संतान बन गए है हालेलूया आज हम यह स्विकार करें कि हमारा शरीर, हमारी आत्मा, हमारा जीवन पवित्रात्मा के बिना कुछ भी नहीं है आईए आज हम एक हृदय होकर अपने मन को हर एक चीज से खाली करते हुए अपने हृदय को साफ करते हुए प्रभू के मंदिर को तयार करते हुए पवित्रात्मा की स्तुती आराधना करते हुए उन्हें हमारे अंदर आमंत्रित करें आईए फिर से एक बार इस गीत को गाते वे हम कहें कि प्रभू हमारे अंदर आजाएए अपने निवास थान को गहन कीजे प्रभू और वापस से उनकी स्तुती अराधना करते वे इस गीत को गाई बेहने दे उस हवा को चूले हर एक दिल को तेरा दर्शन हमें दे करते हैं प्रातना तुझे से बेहने दे उस हवा को चूले हर एक दिल को तेरा दर्शन हमें मिले करते हैं प्रातना तुझे से तेरी महिमा से तेरे सामत से तेरे से तुअ अभिशे कर दे एक नई अभिशे के लिए हम अपने आपको तयार करते हैं तरहे हातों में अपने आपको संबर्पित करते हैं तुझे अभिशे करते हैं खैलाते हुए पवित्रात्म को हमारे अंगर बुलाएं अपने हरे कमजोरियों में बुलाएं अपने हरे दुख तक्रीप लगें अपने हरे तूटे पन में बुलाएं पुल रूप से समर्वित करते हुए कुरुन्तियों के नाप सन पॉलुस का पहला पत्र अध्याय बारा, बचन संक्या तीन कहता है कोई पवित्रात्मा की प्रेणा के बिना ये नहीं कह सकता कि इसा ही प्रभू है हालेलूया क्रिस्मे प्यारे विश्वासियों यदि हम इस समय प्रभू ईश्वर की स्तुति आराधना कर रहे हैं तो यह इस बात का प्रमाण है कि प्रभू का आत्मा ने हमें घेर कर रखा है प्रभू का आत्मा हमें निवास कर रहा है प्रभू के आत्मा ने हमें एक नया अभिशेक प्रदान किया है आईए आज हम प्रभू को अपना दिल समर्पित करें हम प्रवु से कहें कि प्रवु ऐसी कई सारी जगह है जहां से हम तूटे हुए हैं जहां से हम कमजोर हैं जहां से हम बिखरे हुए हैं तो हमारे दिल को बदल दे प्रवु अपने पवित्रात्मा को हर उस जगे पर भेज कर हमें एक नए अभिशेक से भढ़ दे प्रवु पत्थर का रदय निकाल कर तुम लोगों को रखत माज का रदय प्रदान करोंगा मैं तुम लोगों में अपना आत्मा रख दूँगा जिसे तुम मेरी सहीता पर चलोगी और इमांदारी से मेरी आज्याओं का पालन करोगे लेलूया लेलुया लेलूया आईए हम प्रभु से प्रार्थना करें कि इस पथर रूपी रिधै को निकाल कर वे अपना रक्त मास का रिधै हमें प्रदान करें अपने पवित्रात्मा को भेज कर हमारे हर तूटे जगे को भर दें आईए एक बार फिर से पूर्ण भक्ती के साथ में हम अपने दिल को खोलते वे पवित्रात्मा की सुतिया राधना करें तू बदल दे मेरे दे को पूरी तरह से बदल दे को तेरी करोणा हम पे बरिसे अपने मार्ग पर चला हम को तू बदल दे मेरे मन को ते आशुष इस जीवन को तेरी करोणा हम पे बरिसे अपने मार्ग पर चला हम को तेरी महिमा से तेरी सामर्ग से फेरे से तो अभी शेक करते आईए हम हातों को उठाते वे पवित्रात्मा ईश्वर की सुति आराधना अपने रिवे को खोलते वे पवित्रात्मा को हर उस जगे पर बुलाएं जहां पर हम तूटे हुए जहां से हम तडप रहे हैं आईए हम अपने आवाज को उठाते वे इस्तुति आराधना करते वे पवित्रात्मा इश्वर को बलाएं रभू हम कमजोर थे पर तू ने हमें ताकतवर बनाया हम अयोके थे पर तू ने हमें योकी बनाया है पुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपुपु हालेलुया आये हम एक बाऊ फ्रlyर प्रेर से अपनी आवास को उठाते हुए इस गीत को गाते हुए पवित्र आत्म इश्वर को धन्यवाद दिए हमारे मन शरीर आत्मा में आने के लिए धन्यवाद दिए हमारे शरीर को अपना मंदर बनाने के लिए अपना निवास थान बनाने के लिए अपने वाद के लिए धनेवाद प्वित्राद महिश्वी Praise you Jesus Thank you Jesus